प्रदेश के अयोध्या में एक नाबालिग बच्ची के साथ हुई दरिंदगी के बाद अब इसमें राजनीति होने लगी है। Akhilesh Yadav की तरफ से ट्वीट आया, बयान आया और डीएनए की मांग कर दी उन्होंने। किस तरह से देखते हैं?
ये एक सीधा सा सीधा Akhilesh Yadav उन अपराधियों को, दुर्दांत अपराधियों को, बलात्कारियों को बचाना चाहते हैं। Akhilesh Yadav को पहले डीएनए के बारे में पढ़ लेना चाहिए, डीएनए होता क्या और कैसे मैचिंग होती है। डीएनए अगर किया जाता उसके गर्भ में जो बच्चा है वो एक आदमी के सीमन का आएगा, लेकिन जो तमाम लोगों ने उसके साथ सामूहिक बलात्कार किया उनका क्या होगा? तो ये इनका बयान सीधा सीधा ये अपराधियों को बचाना चाहते हैं जो इनका वोट बैंक है मोहित खान। दूसरा
सर, न्याय मिलेगा बच्ची को। भारतीय जनता पार्टी का एक डेलीगेशन भी वहां पर पहुंच रहा है, बाबूराम निषाद जो राज्यसभा सांसद हैं उनके नेतृत्व में, जिसमें नरेंद्र कश्यप भी शामिल हैं जो Uttar Pradesh में राज्य मंत्री हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि वहां पर मौजूदा सांसद समाजवादी पार्टी के अवधेश प्रसाद, मैक्सिमम फोटोग्राफ्स उस मोइन के, उस अपराधी के, उस अवधेश प्रसाद जी के साथ दिखाई दे रहे हैं, लेकिन वो बार बार इनकार कर रहे हैं कि वो नहीं जानते हैं।
ऐसा है, जब ये फंसते हैं तब ये बात कहते हैं। ये अवधेश प्रसाद का बहुत ही खास आदमी है और अब ये कह रहे हैं साहब मैं तो सांसद हूँ, तमाम लोग फोटो खिंचा लेते हैं। अरे एक फोटो जो है पचास बार नहीं खिंचाएगा। तो ये लोग, ये समाजवादी पार्टी, अवधेश प्रसाद जी, ये अपने वोट के लिए अपराधियों की मदद का करते हैं। और जब कहीं समाजवादी सरकार आ जाती है तब तो इतना अत्याचार होता है, उसके बगल में अंबेडकर नगर है।
एक अगला सवाल है कि केंद्र सरकार बहुत जल्द ही वक्फ अमेंडमेंट बिल सदन में टेबल करने वाली है, उसको लेकर अभी बिल सदन में नहीं आया है, लेकिन ये खबर आने के बाद एक तरह से विपक्ष जो है वो इस पर हंगामा करने की मूड में है। वक्फ संशोधन एक्ट से विपक्ष को क्यों दिक्कत हुई?
ऐसा है, ये जो संशोधन हो रहा है इसका मैं स्वागत करता हूँ। ये वक्फ एक्ट जो बना, इसके तहत कांग्रेसियों ने अपने वोट बैंक साधने के तौर पर इसको बनाया और उसमें यहाँ तक कह दिया कि अगर वक्फ बोर्ड क्लेम कर ले कि ये संपत्ति हमारी है तो आप कोर्ट में नहीं जाएंगे, आप अपनी फरियाद जो है केवल वक्फ बोर्ड को करेंगे। मतलब जो कातिल है वही मुंसिफ है। तो उसके नाम पर बहुत घपले हुए हैं वक्फ संपत्ति के नाम पर। और ये जो अमेंडमेंट आएगा तो उसके बाद उसकी जांच हो जाएगी। अगर जांच है वक्फ की संपत्ति ठीक है, आप लीजिए, लेकिन वक्फ के नाम पर दूसरे की ज़मीन, सरकारी ज़मीन जो तमाम कब्जे किए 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 गए हैं वो आप नहीं ले सकते।
सर, तुम्हारे साथ बातचीत कर रहे थे Uttar Pradesh के पूर्व डीजीपी और राज्यसभा सांसद भारतीय जनता पार्टी से ब्रजलाल जी।